हेलो दोस्तों, welcome to BPSC simplified. तो देखिए, एंशिएंट हिस्ट्री का हमने वीडियो लेकर आया है और आपको कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो हमने उसमें डिस्कस किया था। अगर ओवरऑल देखें कि बीपीएससी में ना पूरे हिस्ट्री का क्या वेटेज है, यानी ancient plus medieval plus modern को अगर ऐड ऑन करें तो ये करीबन ऑन एन एवरेज आप देखो तो थर्टी टू थर्टी फाइव सवाल पूछता है पूछता है प्रीलिम्स की हम बात कर रहे हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो वेटेज होता है वो ऑब्वियसली मॉडर्न हिस्ट्री का होता है। लेकिन एंशिएंट हिस्ट्री का भी एक अच्छा खासा है कि, क्योंकि आपको उसमें भी कम से कम सात आठ मार्क्स के तो अटेम्प्ट करने ही होंगे, सात आठ मार्क्स आपको लाने होंगे एक्चुअली, ठीक है। तो एंशिएंट का हमने कर दिया, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, आपको चैनल पे मिल जाएगा। और आज हम मिडाइवल के बारे में जानेंगे। तो मिडाइवल में ये करीब करीबन पाँच से छः सवाल यहाँ पे पूछा था। ये मैं सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी का पेपर ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ से ड्रास्टिकली चेंजेस देखने को मिले हैं बीपीएससी के पैटर्न में। तो अगर आप ये सोच रहे होगे कि नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस हैं वो एंशिएंट का हो या फिर मिडीवल का हो या मॉडर्न का हो, वो सेम होते होंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। हो सकता है कि यानी कि सिक्सटी, हो सकता है कि सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी में जैसे मिडाई ये एंशिएंट का दस सवाल दिया था, हो सकता है अगले में दस ना देकर ये पाँच ही सवाल दे, छः सवाल दे, या फिर और ज़्यादा भी कर दे, वो हो सकता है थर्टी कर दे और मिडाइवल में थोड़ा कम कर दे। तो जैसे सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी में अगर देखा जाए तो मिडाइवल का छः से सात सवाल यहाँ पे पूछा गया था मिडाइवल से, और बाकी के जो भी हैं यानी कि पूरा टोटल अगर देखिए तो ट्वेंटी फाइव सवाल पूछे गए थे पिछले सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी में। तो छः से सात सवाल जो है वो medieval history से पूछा गया था। यहाँ पे आप देख सकते हो, the arrival of Babur into India led to the establishment of Timurid dynasty in the region. तो ये चीज़ें तो ये जान ये जानकारी तो आपको ना एंशिएंट से मिल जाएगा, ठीक है। एंशिएंट में आप जब बाब, बाबर का वो चैप्टर पढ़ोगे तो वो ये जानकारी मिल जाएगा, क्योंकि बाबर खुद ये तैमूरिद ये डायनेस्टी से था, यानी कि इसके फादर जो थे वो तैमूरिद डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, ठीक है। तो ये तैमूरिद डायनेस्टी यहाँ पे इस्टेब्लिश करता है, इसका तो आपको मिल जाएगा। लेकिन बात है नंबर फोर का, यहाँ पे cannons, introduction of cannons in warfare, ये कैसे मालूम चलेगा? तो इसके बारे में अगर आपको पढ़ना होगा घटना चक्र, ठीक है। तो अभी हमारे पास वक्त बहुत कम है, आप देख रहे होगे, तो एंशिएंट तो हमने लूसेंट से निपटा दिया, लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा मिडाइवल जो है पाँच से छः ही सवाल हैं, लेकिन इसमें आपको दो बुक प्रीफर तो करना होगा। जैसे हम आगे भी इस सवाल को देखते हैं, जैसे यहाँ पे आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा, ठीक है। आगे अगर देखिए, ये एक सवाल देखिए, which among the following ports was called Babul Makkah, ठीक है, बाब, बाब एल मक्का भी ये कहा जाता है इसी को, Bab el Makkah, gate of Makkah, during the Mughal period में ये कहा जाता था ये सूरत। तो ये एक, अ, कुछ कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आपको लूसेंट में नहीं मिलेंगे, ठीक है। लूसेंट में बहुत ही, अ, हल्का फुल्का इसके बारे में दिया गया है, तो ये, ये इस, मिलेंगे ही नहीं। फिर अगर हम आगे आ जाते हैं मिडाइवल के अगले सवाल पे, ये एक सवाल देखिए, पर्सियन फेस्टिवल ऑफ नौरेज किसने, नौरोज किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो ये, अ, बलबन के बारे में अगर आप लूसेंट में पढ़ोगे तो लूसेंट में बलबन के बारे में तो दिया है, अच्छा खासा दिया है, पैबोस वगैरह, सिजदा वगैरह ये सब के बारे में दिया है, लेकिन ये वाला पॉइंट जो है वो इसमें नहीं दिया है। ये वाला पॉइंट आपको घटना चक्र में अगर आप देखना चाहो तो 214 पेज नंबर देखो, 214 वाले, तो इंडियन हिस्ट्री में आप जाकर देखो तो यहाँ पे आपको मिलेगा। तो मैंने जहाँ तक एनालाइज किया है ये पूरा मिडाइवल हिस्ट्री को, तो इसमें देखा कि लूसेंट और घटना चक्र अगर कर लिया जाए ना तो हम इसमें मैक्सिमम नंबर यन कर सकते हैं। अब जैसे ये देखिए, नाथपंथी सिद्धार्थ योगीज, तो ये भक्ति मूवमेंट चैप्टर जो है उसका एक सवाल है, लेकिन हमें ये लूसेंट में नहीं मिलेगा, ठीक है। लूसेंट में भक्ति मूवमेंट के बारे में आपको मिलेगा, लेकिन ये पर्टिकुलर जानकारी आपको नहीं मिलेगा। तो मिडाइवल पॉइंट ऑफ व्यू से हमने ये देखा है कि मोस्टली जो क्वेश्चंस हैं वो लूसेंट से नहीं मिल रहे हैं। जैसे ये एक है नीति सारा, एक बुक है पॉलिटिक्स पे, इसको लिखा है कमानदका ने, option B is the right answer. तो इस तरह के एक आध सवाल तो मतलब आपको मिलेंगे ही नहीं। और हाँ, प्रीवियस ईयर्स पे, पेपर्स में कुछ कुछ सवाल जो हैं वो मिल जाते हैं, तो वहाँ से आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, फुतुहत ए आलमगीरी वाज रिटन बॉय, ये जो बुक है ये किसने लिखा था? ईश्वर दास नागर ने। तो पूरा अगर ये एनालाइज करो आप मिडाइवल हिस्ट्री को, सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी के पेपर को, ठीक है, तो यहाँ पे ये देखने को हमें मिलता है कि आपको ना लूसेंट प्लस घटना चक्र। और हमने बताया था आपको कि घटना चक्र का इम्पोर्टेंस क्या है, ये इस पे भी हमने वीडियो बता बनाया है, तो वो अगर आपने नहीं देखा तो वो भी ज़रूर देखिए, ठीक है। तो घट लूसेंट प्लस घटना चक्र आपको पढ़ना होगा, तभी जाकर आप आ, ये मिडाइवल पोर्शन को कंप्लीट कर पाओगे, ठीक है। तो एंशिएंट और ये हो ये हो गया आपका मिडाइवल। तो मैं ये एक बेस मानकर सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी को बेस मानकर ये मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन आप पिछले कम से कम छः सात साल या फिर दस साल के पीवाईक्यू को पढ़ना मत भूलिएगा, एनालाइज करना मत भूलिएगा, ठीक है। हालांकि मैं भी ट्राई करूँगा कि आपको एंशिएंट का, मिडिवल का या फिर मॉडर्न का मैं पीवाईक्यू जो है वो मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँ पूरा का पूरा। कम से कम मैं पाँच साल का तो मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि ताकि आपको मैक्सिमम बेनिफिट पहुँचा पाऊँ। चलिए तो फिर मिलते हैं BPSC Simplified के अगले वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और हाँ हमसे TELEGRAM चैनल पर ज़रूर जुड़िएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में TELEGRAM चैनल का लिंक दे दिया गया है। Thank you, जय हिंद।